हेलो फ्रेंड्स, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब? तो फ्रेंड्स, आज है संडे। तो संडे वाले दिन हमारे पास फ्री टाइम होता है सब काम करने के लिए। ना तो सुबह जल्दी उठने की टेंशन होती है, ना बच्चों को स्कूल भेजने की टेंशन होती है और ना ही हस्बैंड का टिफ़िन रेडी करने की। तो फ्रेंड्स, क्या होता है कि इस दिन हमारे पास फ्री टाइम होता है तो हमारे लिए डीप क्लीनिंग करने के लिए बहुत अच्छा टाइम होता है। वैसे तो हम रोज़ाना ही क्लीनिंग करते हैं, बट जो डीप क्लीनिंग होती है उसके लिए हमें फ्री टाइम चाहिए होता है। तो फ्रेंड्स, बस आज है संडे, तो मैंने भी सोचा कि थोड़ी सी डीप क्लीनिंग कर ली जाए। तो कुछ टिप एंड ट्रिक्स अपना कर कैसे हम डीप क्लीनिंग करें जो टाइम सेविंग भी हो और मनी सेविंग भी हो। तो फ्रेंड्स, बस वही वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने अपने बालों में लगाया है ऑयल और अच्छे से मसाज कर ली है, क्योंकि आज मैं थोड़ा लेट नहाऊंगी तो क्योंकि डीप क्लीनिंग करनी है, तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं ऑयल लगा लेती हूँ पहले, जब तक मेरा काम निपटेगा उसके बाद मैं नहाऊंगी, जब तक बाल बालों में जो तेल है वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, जो हमारे फर्नीचर होता है उसको उसकी समय जैसे जैसे समय निकलता जाता है तो उसकी जो शाइनिंग है वो कम होती चली जाती है। तो उसकी शाइनिंग को बरकरार रखने के लिए जो मैं टिप फॉलो करती हूँ वो ये है कि फ्रेंड्स, जो सरसों का तेल होता है वो फर्नीचर की जो शाइनिंग को है उसको बरकरार रखता है। तो बस यहाँ पे मैंने लिया है थोड़ा सा सरसों का तेल और उसमें थोड़ी सी कॉटन डिप करके मैं जो लकड़ी का सामान है उस पर सब पे उसको पॉलिश कर दूंगी। तो देखिए, मैंने कॉटन में तेल लगा लिया और मैं बेड है जो मेरी बेड है और ड्रेसिंग टेबल है और टेबल है, उनको मैं महीने में एक बार ज़रूर तेल से ऐसे पॉलिश कर देती हूँ। सरसों का तेल फ्रेंड्स लकड़ी के फर्नीचर की शाइनिंग को ज्यों की त्यों रखता है। इस तरीके से महीने में एक बार आप ज़रूर सरसों के तेल को फर्नीचर पर लगाइए। इस तरीके से आपकी मनी भी सेविंग होगी और आपको बाहर से भी कहीं भी पॉलिश करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप एक महीने में एक बार ये टिप ज़रूर अपनाइए। फ्रेंड्स, जो हमारा मिरर होता है उसको कभी भी गीले कपड़े से साफ़ नहीं करना चाहिए, इससे मिरर ख़राब भी जल्दी हो जाता है और मिरर पे निशान भी आ जाते हैं। तो फ्रेंड्स, मिरर को साफ़ करने के लिए हमेशा कॉलिन डालकर मिरर पर उसको न्यूज़पेपर से साफ़ कीजिए। न्यूज़पेपर से एकदम से मिरर साफ़ हो जाता है और बिल्कुल भी निशान नहीं आते हैं। तो फ्रेंड्स, अब मैं करूँगी फ्रिज साफ़। तो पहले सबसे पहले मैंने फ्रिज को कर दिया है ऑफ़ और उसका स्विच भी बाहर निकाल दिया है और मैं फ्रिज में से सारा सामान बाहर निकाल लूँगी। और फिर जो फ्रिज होता है फ्रेंड्स या कुछ भी हो, डीप क्लीनिंग मैं संडे टू संडे करती रहती हूँ, तो मेरा कोई भी जो ज़्यादा सामान गंदा नहीं होता है। तो अब मैं फ्रिज में भी बस हल्का सा जो कॉलिन है उसको डाल के फ्रिज को साफ़ कर दूँगी एक कॉटन के कपड़े से। और फ्रेंड्स, फ्रिज में हमेशा इस तरीके की आप जाली बिछाया करिए, इससे जाली बिछाने से फ्रिज ज़्यादा गंदा नहीं होता है। जो भी बर्तन का हमारा पानी वगैरह जो लगा रहता है वो सब जाली पे लगता है। जब हम उस पर बर्तन रखते हैं तो जाली को उठाकर हम धो दें और फिर से लगा दें तो इस तरीके से फ्रिज ज़्यादा दिनों तक साफ़ रहता है। फ्रेंड्स, अब बाकी फर्नीचर पे मैं कॉलिन डालकर अच्छे से क्लीन कर दूंगी। वैसे तो हम रोज़ ही साफ़ करते हैं, लेकिन कॉलिन डाल के एक बार साफ़ कर दो तो पूरे हफ्ता फिर आराम से निकल जाता है। सिर्फ कॉटन के कपड़े से डेली साफ़ कर दो तो जो फर्नीचर है वो वैसा का वैसा ही साफ़ रहता है, रोज़ कॉलिन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो, तो अब बारी है फ्रेंड्स स्विच साफ़ करने की, जिस पे हमारा सब ध्यान बहुत कम जाता है और जो जब हम इसको ऑन या ऑफ़ करते हैं जब हमारा ध्यान जाता है कि ये गंदे हो रहे हैं, इनको भी हमें साफ़ करना है। तो फ्रेंड्स, अब मैं बस इसको भी साफ़ कर लूँगी। बस केयरफुली स्विच को साफ़ कीजिएगा, तो इसमें कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। जो कॉलिन है उसको डालकर ही बस एक कॉटन के कपड़े से आप क्लीन कर दीजिए, बिल्कुल अच्छे से क्लीन हो जाता है, ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं होती है, बस थोड़ा सा केयरफुल रहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसी तरीके से मैं रसोई के स्विच भी साफ़ कर लूँगी। और मैंने इस तरीके से जो घर के सारे बोर्ड हैं, आज मैंने सारे बोर्ड साफ़ कर दिए हैं और बिल्कुल अच्छे से, और ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगी है और कोई ज़्यादा ताम झाम भी नहीं करा करना पड़ा है। एक कॉलिन से ही और कॉटन के कपड़े से मेरे सारे स्विच जो हैं वो बिल्कुल क्लीन हो गए हैं। देखिए फ्रेंड्स, कपड़ा कितना गंदा हो गया है और कितनी गंदगी निकली है स्विच में से। देखिए फ्रेंड्स, मेरे पास इस तरीके के आटे के थैले रखे हैं जिनको मैं अब यूज़ में लूँगी किसी न किसी काम में। तो फ्रेंड्स, ऐसे घर में अगर कोई चीज़ रखी होती है, उसका कुछ यूज़ होता है तो ज़रूर यूज़ कीजिए। इस तरीके से हाँ, ज़्यादा मनी तो नहीं, लेकिन थोड़ी बहुत ही तो मनी मनी कहीं ना कहीं सेविंग होती है, जिस मनी को हम किसी और काम में यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं तो ऐसा ही करती हूँ, अगर मेरे पास घर पे कोई सामान रखा है उसको मैं, अगर मेरे को खुद को समझ में नहीं आता है कि इसको कैसे यूज़ करूँ, तो मैं यूट्यूब पे वीडियो देख लेती हूँ और उस चीज़ को किसी ना किसी यूज़ में मैं ले लेती हूँ। और जो ये अब देखिए मैंने आटे की थैलियाँ हैं, इनको मैं कटिंग कर लूँगी और वॉश कर लूँगी अच्छे से। और इस इन थैलियों का हम बहुत जगह पे यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं भी इसको कहीं ना कहीं यूज़ में ज़रूर लूँगी और जब मैं इसको यूज़ करूँगी तो मैं वो वीडियो भी आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैं अपनी कोई भी चीज़ जो होती है उसको वेस्ट जाने नहीं देती हूँ, उसका मैं पूरा यूज़ करती हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए अच्छे, अब मेरा फ्रिज देखिए सारा क्लीन हो गया है, कितना नीट एंड क्लीन हो गया और कितना अच्छा लग रहा है। इस तरीके से मैंने अपनी आज डीप क्लीनिंग कर ली है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरे टिप एंड ट्रिक्स कैसे लगे ज़रूर बताइएगा और मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।